Hello everyone, this is Om and welcome to my channel Manjil Tak. Friends, आज हम IBPS RRB office assistant के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मैथ पेपर को सिलेक्ट किए हैं। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है अप्रॉक्सीमेशन से। ओके, यहाँ पे 415 के स्थान पे हम लिख सकते हैं 416 divide by four plus thirteen into twenty nine. इसी को सॉल्व करना है। इसको डिवाइड करोगे तो वन हंड्रेड फोर आएगा, प्लस इसका मल्टीप्लाई करोगे तेरह दूना छब्बीस, दो सौ साठ, तेरह नौ एक सौ सत्रह, दो सौ साठ और एक सौ सत्रह को ऐड करोगे दो सौ साठ में सौ ऐड करोगे तीन सौ साठ, तीन सौ साठ में सत्रह ऐड करोगे तीन सौ सतहत्तर, तीन सौ सतहत्तर और एक सौ चार को ऐड कर दोगे तो चार सौ इक्यासी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, छः एक कम छः, छः दूना बारह, छः सत्ते बयालीस, छः सट्ठे अड़तालीस, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट लगभग आएगा। ठीक, into x percent equal to seven को एट हो जाएगा, eight square sixty four. Okay, x percent equal to हो जाएगा sixty four upon one twenty eight, जिसको सॉल्व करेंगे वन बाई टू आ जाएगा। एक्स परसेंट का मान वन बाई टू आया, वन बाई टू का परसेंटेज वैल्यू होता है कितना, फिफ्टी परसेंट। कितना होता है, फिफ्टी परसेंट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, फिफ्टी परसेंट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है तीन सौ बीस minus fifteen into four equal to ten forty upon x. अब देखिए इसको सॉल्व करना है। पंद्रह चौका साठ, तीन सौ बीस में से साठ को कम करोगे, तीन सौ बीस में से साठ कम करोगे तो टू हंड्रेड सिक्सटी आ जाएगा, equal to one four zero four upon x. अब देखिएगा यहाँ से एक जीरो जीरो ख़त्म किया, छब्बीस एक कम छब्बीस, छब्बीस चौका वन हंड्रेड फोर। एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक्स का मान कितना आ जाएगा फोर, एक्स का मान कितना आ जाएगा फोर। यहाँ पे थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री जो है गायब है, यहाँ पे दिख रहे हैं ना, तो वहाँ पे फोर था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फोर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
यहाँ पे हुआ one twenty five into five plus एक सौ तीस ऋण पचहत्तर माइनस पचहत्तर। अब देखिएगा एक सौ पच्चीस का जब पाँच गुना करेंगे तो छः सौ पच्चीस आ जाएगा। छः सौ पच्चीस प्लस एक सौ तीस माइनस सेवेंटी फाइव। ओके, अब इसको ऐड करोगे छः एक सात सात सौ पचपन, सात सौ पचपन माइनस सेवेंटी फाइव आपका आंसर हो जाएगा। ओके, माइनस करेंगे छः सौ अस्सी आएगा। Option number three right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिएगा अंडर रूट दिया है, वन बाई टू लिखा है ना यहाँ पे, तो इसका मतलब अंडर रूट है। Under root two forty into three minus ninety five, इसको सॉल्व करेंगे चौबीस तिया बहत्तर सात सौ बीस माइनस नाइन्टी फाइव, घटाएंगे तो कितना आएगा छः सौ, छः सौ पच्चीस। ओके, छः सौ पच्चीस का जो वर्गमूल होता है वो कितना होता है पच्चीस। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number three twenty five. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जार ए में दूध और पानी का अठहत्तर लीटर मिश्रण था। कितने लीटर था? अठहत्तर लीटर। ओके, जिसमें दूध और पानी का अनुपात क्रमशः छः अनुपात सात था, छः अनुपात सात था दूध और पानी का। अब देखिए यहाँ पे छः अनुपात सात है तो टोटल कितना है थर्टीन। थर्टीन का जो मान है वो कितना है सेवेंटी एट लीटर। तो एक का मान कितना होगा तेरह छंग अठहत्तर, छः लीटर। तो यहाँ पे दूध और पानी का जो मान होगा वो कितना होगा छत्तीस लीटर और बयालीस लीटर। ओके, आगे क्या बोल रहा है, जार ए में से इस मिश्रण का छब्बीस लीटर निकाल लिया गया। यहाँ से छब्बीस लीटर निकाला गया, तो जो छब्बीस लीटर निकाला गया उसमें दूध और पानी कितना होगा। देखिएगा दूध और पानी का जो अनुपात था सिक्स अनुपात सात था, ठीक। तो तेरह, तेरह का मान अगर छब्बीस हो गया तो एक का मान दो होगा, तो यहाँ पे छः और सात का मान छः दूना बारह, सॉरी दो छंगा बारह, दो सत्तर चौदह। तो जो छब्बीस लीटर निकाला गया उसमें दूध और पानी का जो मात्रा है वो कितना है चौदह लीटर और बारह लीटर। ओके, आगे जार ए में कितनी दूध की मात्रा और मिलाई जाए, जार ए में कितनी दूध की मात्रा और मिलाई जाए, कितनी दूध की मात्रा और मिलाई जाए। देखिएगा बारह लीटर और चौबीस लीटर क्या था, जो छब्बीस लीटर निकाला गया उसमें उसकी दूध और पानी की मात्रा थी। तो जब निकाला गया तो इसमें भी तो हम निकालेंगे, माइनस कर देंगे, यहाँ पे माइनस बारह करेंगे, यहाँ पे माइनस चौदह करेंगे, तो इसको माइनस करेंगे ट्वेंटी एट, इसको माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर। ठीक, आगे कह रहा है जार ए में कितनी दूध की मात्रा मिलाई जाए तो जार ए में निष्कर्षित मिश्रण का चालीस परसेंट पानी हो। तो मान लीजिए यहाँ पे हम यक्स लीटर मिलाते हैं, ओके, चौबीस प्लस यक्स हो गया। तो पानी परसेंटेज पूछा है तो पानी परसेंटेज बराबर हो जाएगा ट्वेंटी एट अपॉन टोटल मात्रा। टोटल मात्रा कितना होगा, चौबीस प्लस यक्स प्लस अट्ठाईस, चौबीस प्लस यक्स प्लस अट्ठाईस। ठीक, अब यक्स परसेंट दिया गया है, क्या दिया गया है, बीस परसेंट। यहाँ पे देखना, सॉरी चालीस परसेंट पानी हो जाए तो यक्स परसेंट पानी परसेंट का जो मान है वो कितना दिया गया है, चालीस परसेंट। तो इसी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा चालीस परसेंट का जो मान होता है कितना होता है, दो बट्टे पाँच। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये जो वैल्यू है वो दो बट्टे पाँच के बराबर है। अब इसी को सॉल्व करेंगे हम, देखिएगा दो एक कम दो, दो चौदह दूना अट्ठाईस, यहाँ पे हो गया चौदह। अब देखिएगा यहाँ से तिरछा गुणा कर देंगे, चौदह पच्चीस सत्तर, सत्तर बराबर सत्तर बराबर क्या हो जाएगा, चौबीस और अट्ठाईस को जोड़ेंगे तो बावन प्लस यक्स, बावन प्लस यक्स। अब यहाँ से यक्स का मान हमें मिल जाएगा, सत्तर में से बावन घटा देंगे कितना आ जाएगा, एट्टीन। तो एट्टीन लीटर पानी, एट्टीन लीटर दूध और ऐड किया गया। ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अपनी सामान्य गति से डेढ़ सौ मीटर लंबी एक ट्रेन यल मीटर लंबे प्लेटफार्म को चौबीस सेकंड में पार करती है और सामान्य चाल के पचहत्तर परसेंट, सामान्य चाल के पचहत्तर परसेंट से ट्रेन एक खंभे को बारह सेकंड में पार करती है। ओके, तो अब देखिएगा यहाँ से हम चाल निकालेंगे। यहाँ बोल रहा है सामान्य चाल के, सामान्य चाल के, सामान्य चाल के पचहत्तर परसेंट चाल से वो जो है ट्रेन बारह सेकंड में खंभे को पार करती है। तो बारह सेकंड में खंभे को पार करती है तो इसकी चाल क्या हो जाएगी, देखिएगा चाल बराबर हो जाएगी यहाँ पे पचहत्तर परसेंट का मान जो होता है यहाँ पे अगर फ्रैक्शन में रखेंगे थ्री बाई फोर हो जाएगा, जब इस साइड जाएगा तो four by four by three हो जाएगा। One fifty upon twelve into four by three, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार एक कम चार तिया बारह, तीन एक कम तीन पचे पंद्रह, fifty upon three. Okay, fifty upon three metre per second जो ट्रेन थी उसकी चाल आ गई। अब आगे क्या बोल रहा है, आगे बोला था कि यल मीटर लंबे प्लेटफार्म को 24 सेकंड में पार करती है। ठीक, 24 सेकंड में पार करती है, तो चाल बराबर हो जाएगा दूरी बटे समय। चाल कितना है, पचास बटे तीन मीटर प्रति सेकंड। चाल बराबर दूरी कितना हो जाएगा, 150 प्लस यल, और समय कितना लिया था, 24 सेकंड। ओके, इसको सॉल्व करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, आठ पंच चालीस, यल बराबर हो जाएगा चार सौ माइनस वन फिफ्टी, आ जाएगा कितना, दो सौ पचास। दो सौ पचास मीटर जो प्लेटफार्म की लंबाई थी 250 मीटर। यल का जो मान आया वो कितना आया, 250 मीटर, ऑप्शन नंबर ए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कक्षा में लड़कों और लड़कियों की संख्या के बीच अनुपात क्रमशः तीन अनुपात एक था। बॉयज और गर्ल का जो अनुपात था तीन अनुपात एक था। तो टोटल कितने छात्र थे, टोटल कितने लोग थे, कितने विद्यार्थी थे, फोर। ओके, अब आगे कह रहा है एक परीक्षा हुई जिसमें लड़कों का औसत स्कोर तिहत्तर था, इनका औसत स्कोर सेवेंटी थ्री था, जबकि पूरी कक्षा का औसत स्कोर इकहत्तर था। ठीक, तो लड़कियों का औसत स्कोर क्या था ये पूछ रहा है। ठीक, देखिएगा, ये होगा दो सौ चौरासी, ये होगा दो सौ उन्नीस, इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो लड़कियों का जो औसत स्कोर था वो पता चल जाएगा। ठीक, क्यों? क्योंकि इस जो लड़की है, जो लड़कियों का अनुपात यहाँ पे है एक है। ठीक, तो इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव। अगर यहाँ पे टू लड़की होती, यहाँ पे अनुपात तीन अनुपात दो होता बॉयज एंड गर्ल्स का, तो यहाँ से हम टू को डिवाइड कर देते हैं, टू से डिवाइड कर देते हैं, जबकि यहाँ पे एक है तो एक से डिवाइड कर देते हैं, तो आंसर सिक्सटी फाइव ही होगा। Okay, option number four right answer हो जाएगा इसका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो वर्ष पहले, दो वर्ष पहले ए की आयु उस समय की बी की आयु की आधी थी। अगर बी की आयु टू एक्स थी तो ए की आयु कितनी थी, उसकी आधी एक्स, दो साल पहले। ओके, अब आगे क्या बोल रहा है, ए की आयु चार वर्ष बाद, ए की आयु चार वर्ष बाद फोर प्लस एक्स, ए की आयु चार वर्ष बाद, बी के आठ वर्ष बाद, बी के आठ वर्ष बाद की आयु से बाईस वर्ष कम थी। एक क्वेश्चन बना, ठीक। यहाँ से हम यक्स का मान निकाल देंगे, x plus four equal to हो जाएगा टू एक्स प्लस आठ, टू एक्स माइनस चौदह, x plus four equal to two x minus चौदह। यहाँ से यक्स बराबर कितना आ जाएगा, एट्टीन। ओके, अब देखिएगा यक्स का मान एट्टीन आ गया। तो दो वर्ष पहले ए की आयु एट्टीन वर्ष थी और बी की आयु थर्टी सिक्स वर्ष थी। तो बी की वर्तमान आयु पूछी है, बी की वर्तमान आयु दो साल पहले बी छत्तीस साल का था, तो दो साल बाद वर्तमान आयु हो जाएगा कितना, अड़तीस, दो ऐड हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फाइव, दैट्स अड़तीस वर्ष। ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। फ्रेंड्स, अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो कृपया लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, आज थोड़ी तबीयत ख़राब है इसलिए आवाज़ में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन से है। अगर आपने मेरे क्वाड्रेटिक इक्वेशन की वीडियो को ना देखे हो तो कृपया देख लीजिएगा, एग्जाम से पहले तो ज़रूर देख लीजिएगा। आइए देखते हैं, यहाँ पे दिया है three x square plus fourteen x plus ninety plus fifteen equal to zero. यहाँ पे प्लस प्लस है तो एक्स के जो मान आएंगे क्या आएंगे, माइनस माइनस में। ओके, और वाई भी प्लस प्लस में है तो वाई का भी मान क्या होगा, माइनस माइनस में होगा। ओके, अब देखिए पंद्रह तिया पैंतालीस, नौ पाँच चौदह, नौ पच्चीस पैंतालीस, और चौदह चौवालीस दूना अट्ठासी, तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह आठ नौ, ग्यारह और आठ को ऐड करेंगे कितना आएगा, नाइनटीन। अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट थ्री है तो इसको थ्री से डिवाइड कर देंगे, और यहाँ पे टू है तो इसको टू से डिवाइड कर देंगे। दो चौका आठ माइनस चार, दो पच्चे दस माइनस पाँच दशमलव पाँच, तीन दूना छः, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन छः अट्ठारह माइनस वन पॉइंट सिक्स, माइनस थ्री। अब देखिए अब हम इसका कंपेयर करेंगे, ठीक। कंपेयर करने में सबसे ज़्यादा गलती होती है, एक्स और वाई का कंपेयर करते हैं। पहले इसका और इसका कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे एक्स इज ग्रेटर देन, इसका इसका कंपेयर करेंगे एक्स इज ग्रेटर देन, इसका और इसका हम कंपेयर कर रहे हैं तो एक्स इज ग्रेटर देन, इसका और इसका कंपेयर कर रहे हैं तो एक्स इज ग्रेटर देन। सभी जगह एक्स इज ग्रेटर देन है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ओके, आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर बराबर वन नाइन्टी सिक्स, तो यहाँ से जो एक्स का मान होगा वो दो वैल्यू होगी। ओके, पहले तो सबसे पहले आप देख लीजिएगा, अगर हम इसको करेंगे, इस क्वेश्चन को, फर्स्ट क्वेश्चन को जब लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, x square minus one ninety six equal to zero. अब देखिएगा यहाँ पे इसका कांस्टेंट टर्म और एक कांस्टेंट टर्म दोनों निगेटिव हैं। जब किसी भी इक्वेशन के दो कांस्टेंट टर्म निगेटिव हो गए, दोनों कांस्टेंट टर्म निगेटिव हो गए, तो उसका आंसर सी एन डी होगा। ओके, सी एन डी। आइए सॉल्व करके देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ से यक्स का जो मान होगा वो कितना होगा, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, ठीक। प्लस क्या होगा, एक प्लस होगा एक माइनस होगा। यक्स स्क्वायर होगा वन नाइन्टी सिक्स है तो एक प्लस चौदह होगा एक माइनस चौदह होगा। और वाई का जो यहाँ पे मान हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस में और प्लस में अड़तालीस, आठ छंग अड़तालीस, आठ और छः, ठीक। अब यहाँ से हम कंपेयर करेंगे यक्स और वाई का, तो इसका कंपेयर करेंगे यक्स इज ग्रेटर देन, इसका कंपेयर करेंगे यक्स इज लेस देन, इसका कंपेयर करेंगे यक्स इज लेस देन, इसका कंपेयर करेंगे यक्स इज ग्रेटर देन। अब देखिए यहाँ पे कोई जो रिलेशन है बन नहीं पा रहा है। ओके, इसलिए इसका जो option number five right answer हो जाएगा सी एन डी। ओके, ये बात ध्यान रखना कि जहाँ भी कांस्टेंट टर्म दोनों इक्वेशन का निगेटिव हो उसका right answer C N D ही होगा, वहाँ पे आप रूट नहीं प्राप्त कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है two x square plus seventeen x plus thirty six. यहाँ से जो एक्स का मान हो जाएगा दोनों निगेटिव होगा, छत्तीस दूना बहत्तर, नौ आठ बहत्तर, नौ आठ सत्रह, और यहाँ से वाई का जो मान होगा वो भी निगेटिव होगा। ओके, तैंतीस तिया निन्यानवे, ग्यारह नौ निन्यानवे और ग्यारह नौ बीस। ओके, देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है टू है तो इसको टू से डिवाइड कर देंगे, और यहाँ पे एक्स वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो थ्री है तो इसको थ्री से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर, यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर पॉइंट फाइव, यहाँ पे आ जाएगा तीन त्रिक्का नौ, तीन छः अट्ठारह, minus three point six. Okay, अब इसको कंपेयर कर लेंगे, यक्स और वाई का कंपेयर करेंगे। यहाँ से देखिएगा वाई इज ग्रेटर देन हुआ, यहाँ से वाई इज ग्रेटर देन, यहाँ से वाई इज ग्रेटर देन और यहाँ से भी वाई इज ग्रेटर देन. तो इसका option number A right answer हो जाएगा, y is greater than x. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fifty three. Question number fifty three है एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस पैंतीस इक्वल टू जीरो। यहाँ पे भी एक्स का जो मान होगा वो दोनों निगेटिव होगा। पैंतीस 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 और बारह, सात पच्चीस पैंतीस, सात पाँच बारह। ओके, अब वाई का जो मान होगा वो क्या होगा, बीस तिहाई साठ, बीस तिहाई साठ, पंद्रह चौका साठ और पंद्रह चार उन्नीस, ये हुआ। अब देखिए यहाँ पे वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो थ्री है, तो इसको थ्री से डिवाइड कर देंगे। ये काम आपको बहुत जल्दी करना होगा, यहाँ पे हम आप लोगों को सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, बाकी एग्जाम्स में जल्दी जल्दी करना है। इसको आ जाएगा माइनस फाइव, यहाँ पे आ जाएगा वन पॉइंट थ्री। अब देखिए इसका कंपेयर करेंगे तो यक्स इज लेस देन, इसका कंपेयर करेंगे इज इक्वल टू, इसका कंपेयर करेंगे, इसका कंपेयर करेंगे तो वाई इज ग्रेटर देन, और इसका कंपेयर करेंगे तो y is greater than. Okay, तो x is less than or equal to y, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fifty four. Next question है एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस दस इक्वल टू जीरो। एक्स का जो दोनों मान होंगे वो कितना होगा, पॉजिटिव होगा। ओके, पाँच और दो, पाँच दूना दस, पाँच दो सात। वाई का क्या मान होगा, वाई का मान हो जाएगा प्लस प्लस दोनों। ओके, छः तीन दूना छः, तीन दो पाँच, तीन दूना छः, तीन दो पाँच। तो यहाँ पे दिख रहा है x is greater than or equal to y, x is greater than or equal to y. Option number four right answer हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fifty five. Next question है, जब दो अंकों की संख्या में से नौ को घटाया जाता है तो जो संख्या बनेगी वह वास्तविक संख्या की उल्टी होगी और वास्तविक संख्या के अंकों का औसत सेवन पॉइंट फोर फाइव होगा। औसत जो है सेवन पॉइंट फाइव है, इसका मतलब दोनों संख्याओं जो संख्या होगी उसके दोनों अंकों का योग फिफ्टीन होगा। तो देखिए इसका तो फिफ्टीन नहीं है, इसका फिफ्टीन नहीं है, ये दोनों ऑप्शंस कट गए। अब देखिए अंकों की संख्या में से नाइन को घटाया जाएगा, नाइन घटाइए, कितना आ जाएगा, उनहत्तर में से नौ घटाओगे तो कितना आ जाएगा, एट्टी सेवन, सॉरी छियानवे में से नौ घटाओगे एट्टी सेवन, उनहत्तर में से नौ घटाओगे सिक्सटी और एट्टी सेवन में से नाइन घटाओगे सेवेंटी एट। तो देख रहे हैं आप यहाँ पे सेवेंटी एट और यहाँ पे एट्टी सेवन दोनों एक दूसरे के उल्टा है। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसको ऑप्शन से सॉल्व करने में आसानी होगी। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि ए बी और सी तीनों के पास कुछ राशि थी, ठीक, सी के पास ए के राशि का तीन बटे चार था, ओके, सी के पास ए का तीन बटे चार है और बी के पास सी से पचास कम है। यदि ए बी और सी के पास मिलकर दो सौ पचास हैं तो ए के पास अकेले कितने रुपए होंगे। अब देखिएगा सी बराबर ए का तीन बटे चार हो जाएगा। अगर हम यहाँ से बोले ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा सी का चार बटे तीन। ओके, ठीक, पूछ रहा है ए के पास अकेले कितने रुपए होंगे, ए के पास अकेले कितने रुपए होंगे, ठीक, तो ए के पास रुपए पूछ रहा है और ये फोर बाई थ्री से डिवाइड है, सी का फोर बाई थ्री से डिवाइड है, तो ऐसा ऑप्शंस मेरा राइट आंसर होगा जो थ्री से डिवाइड होगा। तो थ्री से डिवाइड होने वाले एक सेवेंटी फाइव है और एक वन ट्वेंटी है, इसके अलावा कोई भी ऑप्शन थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो अब आंसर जो है मेरा सेवेंटी फाइव और वन ट्वेंटी होगा। ठीक, ए के पास अकेले कितने रुपए हैं, ठीक, ये पूछ रहा है। अगर हम मान लेते हैं ए के पास पचहत्तर रुपये थे, ठीक, पचहत्तर रुपये थे, ठीक, तो सी के पास कितने रुपए होंगे, तो सी के पास रुपए निकालने के लिए हमें चार से डिवाइड करना होगा पचहत्तर को। पचहत्तर को जब चार से डिवाइड करेंगे तो ये चार से डिवाइड नहीं होगा पूरा पूरा, ओके, तो पचहत्तर ऑप्शन नहीं हो सकता। वहीं पे वन ट्वेंटी को चेक करते हैं, वन ट्वेंटी का तीन बटे चार जब निकालेंगे तो सी का मान आ जाएगा कितना, नाइन्टी। सी का मान कितना आ जाएगा, नाइन्टी। तो यहाँ से सी का मान वैल्यू, सी का वैल्यू निकल गया। ओके, तो हम ऑप्शन से सिर्फ चेक कर रहे हैं कि जो ए का वैल्यू है वो थ्री से डिवाइड होगा, तो थ्री से डिवाइड सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर फोर हो रहा है, वन ट्वेंटी और सेवेंटी फाइव। तो सबसे पहले हम सेवेंटी फाइव को चेक कर लेते हैं। तो सेवेंटी फाइव को चेक करने के लिए यहाँ से इस आप इस चीज़ का हम सहारा ले रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, ए का तीन बटे चार, जो ए का मान है वो चार से डिवाइड होना चाहिए, तब सी का मान निकल जाएगा। तो ए का मान पचहत्तर अगर मानते हैं तो चार से डिवाइड तो हो नहीं पा रहा, इसलिए यहाँ से सी का मान निकल नहीं रहा है। ओके, तो पचहत्तर ऑप्शन रॉन्ग हो गया। अब वन ट्वेंटी को चेक करते हैं तो वन ट्वेंटी जब देखते हैं तो चार से डिवाइड है, चार तिया बारह तीस बार। ओके, तो यहाँ से सी का मान निकल गया। तो इस तरह जो ऑप्शन फोर होगा और राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। ओके, आइए नेक्स्ट देखते हैं, इसको भी हमने ऑप्शन से ही सॉल्व किया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं question number fifty seven. Next question है, ए धारा की दिशा में कुछ दूरी पार करने में छः घंटे लेता है और धारा के विरुद्ध कुछ दूरी पार करने में पाँच घंटे लेता है। धारा के विरुद्ध तय की गई दूरी धारा की दिशा में तय की गई दूरी की आधी है। यदि धारा की चाल चार किलोमीटर है, ठीक, तो शांत जल में नाव की चाल क्या होगी? यहाँ से रिवर की जो चाल है वो दिया गया है कितना, four hour, four kilometre per hour. Okay, अब देखिएगा यहाँ से धारा की दिशा में जो दूरी होगी वो क्या हो जाएगी, बी प्लस फोर चाल गुणे समय, गुणे समय कितना ले रहा है छः घंटे, ये हो जाएगी धारा की दिशा में दूरी। ओके, अब धारा के विपरीत अगर बोलेंगे तो B minus four into five into five, धारा के विपरीत पाँच घंटे लेता है। ठीक, तो यहाँ पे जो धारा के विरुद्ध तय की गई दूरी धारा की दिशा में तय की गई दूरी की आधी है। तो अगर मान लीजिए धारा के विरुद्ध तय की गई दूरी अगर एक है तो धारा की दिशा में जो तय की गई दूरी होगी वो टू होगी। ओके, अब इसी क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारा बी का मान आ जाएगा। ओके, चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ से टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, अब देखिए थ्री बी प्लस ट्वेल्व, यहाँ से आएगा three B plus twelve equal to यहाँ पे five B minus twenty, five B minus twenty, यहाँ से हो जाएगा two B, two B equal to, two B equal to thirty two, तो बी का मान क्या आ जाएगा सोलह किलोमीटर पर आवर, सोलह kilometre per hour. Option number A इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fifty eight. Next question है, एक वर्गाकार लॉन में सिंथेटिक घास लगाने के लिए तीन हज़ार एक सौ उनसठ रुपये लगते हैं, जिसका एक बटे चार पेव्ड है, एक बटे चार पेव्ड है और इसलिए उस घास की ज़रूरत नहीं है। यदि लॉन की प्रत्येक भुजा की माप अट्ठारह मीटर हो, अगर प्रत्येक भुजा की माप 18 मीटर है तो उसका जो क्षेत्रफल होगा वर्गाकार लान की वो कितना हो जाएगा? तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस मीटर स्क्वायर। अब आगे बोल रहा है कि उसका जो एक बटे चार भाग है वो पेव्ड है। जब एक बटे चार भाग पेव्ड है तो एक बटे चार भाग को हम माइनस कर देंगे इसमें से। तीन सौ चौबीस का एक बटे चार करेंगे, चार अठारह बत्तीस, चार एक कम चार, तीन सौ चौबीस में से इक्यासी माइनस कर देंगे, ठीक, तो कितना आ जाएगा? Two hundred forty three, two hundred forty three metre square क्षेत्रफल पर हमें सिंथेटिक घास लगानी है। ओके, अब देखिएगा यहाँ पे कितने रुपए लग रहे हैं, तीन हज़ार एक सौ उनसठ रुपये लग रहे हैं टोटल। और कितने क्षेत्रफल पर घास लगवानी है? दो सौ तैंतालीस मीटर स्क्वायर। ओके, इसी को सॉल्व कर देंगे तो जो मालिक को कीमत चुकानी पड़ेगी प्रति वर्ग मीटर स्क्वायर उसका मान आ जाएगा। ओके, इसको हम नाइन से डिवाइड करते हैं, नाइन से काटते हैं, नौ दूना अट्ठारह, नौ सत्त तिरसठ, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ पचे पैंतालीस, नौ एक कम नौ। ओके, फिर से नौ से काटते हैं, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ नौ इक्यासी, आगे कितना? थर्टीन। थर्टीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फाइव। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six fifty nine. Next question है, नीचे दिए गए पाई चार्ट को देखिए और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। शुक्रवार को विभिन्न थिएटरों द्वारा बेची गई टिकटों का प्रतिशत, शुक्रवार को बेची गई टिकटों की कुल संख्या। देखिएगा यहाँ पे परसेंटेज है तो 850 जो है 100% का मान है। ओके, ये बात ध्यान रखनी है उनको। अगर यहाँ से हम एक परसेंट का मान पूछेंगे तो कितना होगा, एक परसेंट का जो मान होगा वो कितना होगा, एट पॉइंट फाइव। ओके, अब देखिएगा theatre A, theatre A, theatre A और थिएटर डी को मिलाकर बेची गई टिकट कितना है, पचास। बेची गई टिकटों की कुल संख्या और थिएटर बी और सी द्वारा, थिएटर बी और सी द्वारा बेची गई टिकटों की कुल संख्या के बीच अंतर कितना है, कितने का अंतर है, दस परसेंट का अंतर है। अगर एक परसेंट का मान आठ दशमलव पाँच है तो दस परसेंट का मान कितना हो जाएगा, पचासी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा eighty five, option number five. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। अगला क्वेश्चन है, ये हंड्रेड परसेंट का मान है एट हंड्रेड फिफ्टी। ओके, शनिवार को थिएटर बी द्वारा, शनिवार को थिएटर बी द्वारा, ध्यान से देखिएगा शुक्रवार का मान दिया है, ठीक, तो शनिवार का बोल रहा है। शनिवार को थिएटर बी द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या शुक्रवार को बेची गई टिकटों की संख्या से बत्तीस अधिक थी। थिएटर बी द्वारा, ठीक, थिएटर बी द्वारा कितने परसेंट बेची गई थी? सोलह परसेंट, ठीक, सोलह परसेंट बेची गई थी। थिएटर बी द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या शुक्रवार को बेची गई टिकटों की संख्या से बत्तीस अधिक थी। शुक्रवार को कितना बेचा गया था? सोलह परसेंट। अब ध्यान से देखिएगा, अगर सौ परसेंट का मान आठ सौ पचास है तो सोलह परसेंट का मान निकालना है हमको। तो क्या करेंगे, चार परसेंट का मान यहाँ से निकालेंगे तो पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो चार परसेंट बराबर आ जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चौंतीस। तो सोलह परसेंट का मान क्या हो जाएगा, इसका चार गुना चार चौका सोलह का छः हासिल एक, चार तीन बारह एक तेरह, एक सौ छत्तीस। ओके, इसका मतलब क्या हुआ, बी जो है वो शुक्रवार को टोटल एक सौ छत्तीस टिकट बेचा था। कितना बेचा था? एक सौ छत्तीस। ओके, और शनिवार को जो बेचा गया था वो बत्तीस अधिक था, बत्तीस अधिक था। इसका मतलब जो शनिवार को बेचा गया टिकट था वो कितना था, एक सौ छत्तीस में बत्तीस ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ अड़सठ। ओके, एक सौ अड़सठ टिकट शनिवार को थिएटर बी द्वारा बेचा गया था। अब आगे क्या बोल रहा है, शनिवार को थिएटर ई, शनिवार को थिएटर ई द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या शुक्रवार को बेची गई टिकटों की संख्या से उनसठ अधिक है। ध्यान से देखिएगा बाबू, अगर हम बोले कि ई में कितने टिकट शुक्रवार को बेचे गए थे तो टेन परसेंट, टेन परसेंट का मान एट्टी फाइव आ जाएगा। यहाँ पे hundred percent eight hundred fifty है तो टेन परसेंट एट्टी फाइव आ जाएगा। ओके, एट्टी फाइव हो गया। बोल रहा है उनसठ अधिक है, जो शनिवार को बेची गई शुक्रवार से बेची गई टिकटों की संख्या से उनसठ अधिक है, तो उसमें उनसठ ऐड कर देंगे तो आ जाएगा वन फोर्टी फोर। तो शनिवार को थिएटर बी और ई द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या के बीच का अनुपात निकालना है। ठीक, एक सौ अड़सठ अनुपाते एक सौ चौवालीस निकलता है, एक सौ अड़सठ अनुपाते एक सौ चौवालीस निकालना है। ओके, निकालेंगे इसको हम, काटेंगे तो चार, चार से इसको काटते हैं, चार चौका सोलह, चार दूना आठ, बयालीस अनुपाते चार तिया बारह, चार छंग चौबीस, चार तिया बारह, चार छंग का चौबीस। इसको अब डिवाइड करेंगे हम छः से, छः सत्ते बयालीस, छः छाक का छत्तीस, सात अनुपात छः। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शुक्रवार को सभी थिएटरों द्वारा मिलाकर बेची गई टिकटों की कुल संख्या, कुल संख्या कितना है? सात सौ पचास, सॉरी आठ सौ पचास। गुरुवार को बेची गई टिकटों की कुल संख्या से सत्तर परसेंट अधिक है, सत्तर परसेंट अधिक है। सत्तर परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू होता है सात बटे दस। इसका मतलब जो गुरुवार को बेची गया वो दस था और जो शुक्रवार को बेचा गया वो सेवनटीन था, और सेवनटीन का जो मान है वो एट हंड्रेड फिफ्टी है। ठीक, तो यहाँ से अगर हम बोले वन का मान क्या आ जाएगा, वन का मान आ जाएगा फिफ्टी। तो गुरुवार को कितनी टिकट बेची गई? टेन, तो टेन का मान फाइव हंड्रेड हो जाएगा। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फाइव हंड्रेड। ठीक, ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, थिएटर बी द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या के संदर्भ में केंद्रीय कोण क्या है? सोलह परसेंट है यहाँ पे, ठीक, बी का। अब देखिएगा, अगर हम कहें कि हंड्रेड परसेंट का जो केंद्रीय कोण होता है तीन सौ साठ अंश होता है, ठीक, तो एक परसेंट का जो केंद्रीय कोण होगा कितना होगा? Three point six. यहाँ पे पूछ रहा है सोलह परसेंट का केंद्रीय कोण, सोलह परसेंट का केंद्रीय कोण कितना हो जाएगा? सोलह छक्का छियानवे, सोलह तीन अड़तालीस, नौ सत्तावन, सत्तावन दशमलव छः अंश। ठीक, ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थिएटर सी द्वारा बेची गई, थिएटर सी द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या में से पाँच बटे बारह महिलाओं द्वारा खरीदी गई, कितना? चौबीस परसेंट बेची गई थी सी द्वारा, तो इसका पाँच बटे बारह अगर हम बोलें तो दस परसेंट होगा, दस परसेंट महिलाओं द्वारा खरीदी गई। ओके, आगे क्या बोल रहा है, थिएटर डी द्वारा बेची गई टिकटों की कुल संख्या में से थिएटर डी कितना बेची गई? तैंतीस, तीस परसेंट।
थिएटर डी द्वारा बेची गई टिकटों की संख्या कुल संख्या में से एक बटे सत्रह, एक बटे सत्रह जो है महिलाओं द्वारा खरीदी गई। तो थिएटर सी और डी में से मिलकर महिलाओं द्वारा खरीदी गई टिकटों की कुल संख्या कितनी है? अब देखिएगा यहाँ से हमें कुल संख्या निकालनी है, तो सत्रह दहमा एक सौ सत्तर, सत्रह दहमा एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर और तीस, दो सौ, दो सौ बट्टे सत्रह परसेंट, ओके, दो सौ बट्टे सत्रह परसेंट। तो साढ़े आठ सौ का दो सौ बट्टे सत्रह परसेंट निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, इंटू साढ़े आठ सौ, सत्रह एक कम सत्रह, सत्रह पच्चे पचासी, पचास, पचास दुना, पचास दुना, अगर हम परसेंट करेंगे तो यहाँ पे जो दो जीरो था ये ख़त्म हो जाएगा, परसेंट हट जाएगा और दो जीरो ख़त्म हो जाएगा। पचास दुना कितना आ जाएगा, सौ। सौ इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं question number sixty four. Next question है, निम्नलिखित सारणी के आधार पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इंस्टीट्यूट आर में फ्रेंच कक्षाओं के लिए, इंस्टीट्यूट आर में फ्रेंच कक्षाओं के लिए नामांकन हुए पुरुष छात्रों की संख्या, देखिए तीन सौ बीस है टोटल, इसमें साठ जो है वो महिला हैं, तो ये पुरुष का पूछा है, साठ परसेंट महिला है तो पुरुष का पूछा है, तो तीन चालीस परसेंट जो है पुरुष होंगे। तीन सौ बीस का अगर हम चालीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ बीस का चालीस परसेंट, चार दूना आठ, चार तीन बारह, एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। ओके, नामांकन में पुरुष छात्रों की संख्या इंस्टीट्यूट टी में, इंस्टीट्यूट टी में दोनों कक्षाओं के लिए नामांकन हुए छात्रों की कुल संख्या, कुल संख्या कितना है, चार सौ अस्सी का कितना प्रतिशत है, बस इसी को निकालना है। इसको काटते हैं यहाँ पे चार से, चार तिया बारह, चार दूना आठ, चार एक कम चार, एक सौ बीस। फिर इसको काटते हैं, फोर एट जा, फोर थ्री जा, एट बटे थ्री, फिर से काटते हैं इसको, दो चौका आठ, चार बटे पंद्रह। अगर हम बोले एक बटे पंद्रह का जो मान होता है कितना होता है, eight point three three, eight point three three, eight point three three, sorry देखिएगा परसेंट में चेंज करना है तो हंड्रेड कर देते हैं, देखते हैं। पाँच यहाँ पंद्रह, पाँच बीसा में सौ, बीस चौक अस्सी, अस्सी बटा तीन, तीन दूना छः, तीन छः अट्ठारह, छब्बीस दशमलव छः छः। ऑप्शन नंबर पाँच, ऑप्शन नंबर पाँच इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट यस में स्पेनिश कक्षा के लिए नामांकन हुए पुरुष छात्रों का प्रतिशत। ध्यान से देखिएगा, पुरुष छात्रों का प्रतिशत। और इंस्टीट्यूट यस में स्पेनिश, इंस्टीट्यूट यस में टोटल सात सौ पचास छात्र हैं, छात्र हैं, तो उसमें चार सौ क्या सीखते हैं, चार सौ फ्रेंच सीखते हैं, तो तीन सौ पचास स्पेनिश सीखेंगे। ठीक, तीन सौ पचास स्पेनिश सीखेंगे। स्पेनिश कक्षा के लिए नामांकन हुए छात्रों की कुल संख्या सत्तर परसेंट है। जो पुरुष हैं इसमें से सत्तर परसेंट पुरुष हैं। ओके, तो तीन सौ पचास का जब सत्तर परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, सात पचास पैंतीस, सात इक्कीस, इक्कीस तीन चौबीस, दो सौ पैंतालीस। दो सौ पैंतालीस पुरुष स्पेनिश सीख रहे हैं तीन सौ पचास में से। ओके, आगे क्या, आगे बोल रहा है इंस्टीट्यूट यस में दोनों कक्षाओं के लिए मिलकर नामांकन हुए पुरुष छात्रों की, किसकी, पुरुष छात्रों की। अब देखिएगा फ्रेंच के लिए, देखिएगा फ्रेंच के लिए उनसठ परसेंट महिला हैं, तो पुरुष कितने हो गए, इकतालीस परसेंट, इकतालीस परसेंट पुरुष होंगे। ठीक, तो चार सौ का इकतालीस परसेंट अगर हम निकालेंगे, यहाँ पे चार सौ ना, चार सौ का इकतालीस परसेंट जब हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एक कम चार चौका सोलह, एक सौ चौंसठ। इन्हीं दोनों को ऐड कर देंगे तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार सौ नौ, फोर हंड्रेड नाइन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फोर हंड्रेड नाइन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट यस में फ्रेंच कक्षा के लिए नामांकन हुए पुरुष छात्रों की संख्या। इंस्टीट्यूट यस में फ्रेंच के लिए नामांकन हुए पुरुष छात्रों की संख्या देखिएगा, उनसठ परसेंट तो महिला हैं तो इकतालीस परसेंट पुरुष होगा, तो चार सौ का इकतालीस परसेंट अभी निकाले थे कितना था, एक सौ चौंसठ। ओके, आगे बोल रहा है संग इंस्टीट्यूट you में, इंस्टीट्यूट you में इसी कक्षा के लिए फ्रेंच के लिए ही नामांकन हुए महिला छात्रों की संख्या, महिला छात्रों की इसमें कितनी संख्या है, तीन सौ नब्बे का तीस परसेंट, तीन नौ सत्ताईस, तीन तिरका नौ दो ग्यारह, एक सौ सत्रह। ओके, महिला छात्रों की संख्या से लगभग कितने प्रतिशत ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, कितना जाता है, forty seven, forty seven upon one one seven into hundred, इसको निकालना है। ठीक, अब देखिएगा इसको सॉल्व करते हैं। लगभग में मान पूछा है, ध्यान से दीजिए। तो लगभग में हम मान निकालते हैं इसका, तो यहाँ पे डबल जीरो हो जाएगा, देखिएगा हो जाएगा सैंतालीस सौ अपान एक सौ सत्रह। कितनी बार जाएगा, ग्यारह चौका चौवालीस, ग्यारह चौका चौवालीस, तो फोर टाइम जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है ग्यारह चौका चौवालीस, चार देखिएगा चार सत्ते अट्ठाईस, दो ग्यारह चौका चौवालीस, दो छियालीस, चार सौ अड़सठ, चार सौ सत्तर में से चार सौ अड़सठ निकालेगा, चार सौ सत्तर में से चार सौ अड़सठ निकालिएगा तो कितना आएगा, एक सौ दो। एक सौ सत्रह से एक सौ दो में भाग नहीं जाएगा तो फोर्टी परसेंट अबाउट आएगा। ठीक, फोर्टी परसेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फाइव यहाँ पे होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं, next question, question number sixty seven. Next question है इंस्टीट्यूट are में, इंस्टीट्यूट are में स्पेनिश कक्षा के लिए नामांकन हुए छात्रों की संख्या। ध्यान से देखिएगा, स्पेनिश के लिए पूछ रहा है। अगर 800 में से 320 लोग फ्रेंच सीख रहे हैं तो स्पेनिश कितने लोग सीखेंगे, 800 में से 320 घटा देंगे तो आ जाएगा 480। ठीक, आगे इंस्टीट्यूट टी में, इंस्टीट्यूट टी में इसी कक्षा के लिए, इसका मतलब स्पेनिश के लिए ही। अब देखिएगा 480 में से अगर 210 लोग फ्रेंच सीख रहे हैं तो स्पेनिश कितने लोग सीखेंगे, 270, 270 लोग स्पेनिश सीखेंगे। नामांकन हुए छात्रों की संख्या के बीच अनुपात, इन्हीं दोनों के बीच का अनुपात निकालना है। देखिएगा तीन नवा सत्ताईस, सोलह तीन अड़तालीस, नौ सोलह अनुपात नौ, सोलह अनुपात नौ, option number five. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सीरीज से। फ्रेंड्स अगर आप मेरी नंबर सीरीज की वीडियो ना देखें हो तो प्लेलिस्ट में जाकर नंबर सीरीज की वीडियो देख लीजिए, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगी। एग्जाम से पहले तो ज़रूर देखना, क्योंकि मैंने उसमें बताया है कि आप कैसे नंबर सीरीज को पहचान सकते हैं कि किस टाइप की नंबर सीरीज है। ओके, आप नंबर सीरीज को देखते ही पहचान जाएंगे कि हाँ हमें यहाँ पे क्या करना है क्या नहीं करना। आइए देखते हैं, यहाँ पे नंबर सीरीज दिया गया है thirteen, twenty nine, forty nine, seventy five, one hundred nine, question mark. ठीक, देखिए यहाँ पे जो डिफरेंस है कितने का है, सोलह का, यहाँ पे बीस का, यहाँ पे, यहाँ पे कितने का है, ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे थर्टी फोर, तो आगे क्या होगा, सोलह चार बीस, बीस छः छब्बीस, छब्बीस आठ चौंतीस, चौंतीस दस चौवालीस। यहाँ पे टू ऐड, यहाँ पे फोर ऐड हुआ, यहाँ पे सिक्स ऐड हुआ, यहाँ पे एट ऐड हुआ, यहाँ पे कितना होगा टेन। ओके, चवालीस नौ तिरपन, एक सौ तिरपन, option number four. Next series है दस ग्यारह पंद्रह चौबीस चालीस क्वेश्चन मार्क। अब देखिएगा इसमें भी डिफरेंस ही है। ओके, एक का, यहाँ पे फोर का, यहाँ पे नाइन का, यहाँ पे सिक्सटीन का, तो आगे कितने का होगा ट्वेंटी फाइव। सीधे दिख रहा है एक स्क्वायर, दो square, three square, four square, five square, तो कितना आ जाएगा sixty five, option number five. Next पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस चार उनतीस, पैंतीस चार उनतालीस, दस उनचास, यहाँ पे एट्टीन, यहाँ पे कितने का डिफरेंस है, नौ में से सात गया दो, आठ में से छः गया दो, बाईस, तो आगे क्या होगा देखिए दस चार चौदह, चौदह चार अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस चार छब्बीस, एट्टी नाइन प्लस छब्बीस ऐड करेंगे तो एक सौ पंद्रह, ऑप्शन नंबर थ्री। ओके, एक सौ पंद्रह। नेक्स्ट देखते हैं सेवेंटी वन। नेक्स्ट सीरीज है eleven nine fifteen forty one one fifty nine question mark. यहाँ पे देखिएगा बड़े बड़े नंबर दिए गए हैं, ऑप्शन में देखिएगा बड़े बड़े नंबर दिए गए हैं, इसका मतलब ये मल्टीप्लाई है, इसमें मल्टीप्लिकेशन हुआ है। देखिए यहाँ पे ग्यारह एक कम ग्यारह माइनस एक, सॉरी इंटू एक माइनस टू, यहाँ पे नौ दूना अट्ठारह इंटू टू माइनस थ्री, यहाँ पे इंटू थ्री पंद्रह तीन पैंतालीस माइनस फोर, यहाँ पे, यहाँ पे हुआ होगा क्या इंटू फोर माइनस फाइव, आगे क्या होगा इंटू फाइव माइनस सिक्स। अब देखिए एक सौ उनसठ का पाँच गुना पंद्रह पच्चीस पचहत्तर सात सौ पचास, नौ पच्चीस पैंतालीस सात सौ पचास और पैंतालीस सात सौ पचास और पैंतालीस सात सौ पंचानवे, सात सौ पंचानवे से छः कम कर देंगे सात सौ नवासी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा seven eight nine, option number four. आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से देखिएगा Eight point five, ten point five, two का difference, ten point five, sixteen point five, six का डिफरेंस, यहाँ पे बारह का डिफरेंस, यहाँ पे बीस का आगे क्या होगा देखिएगा, दो चार छः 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 बारह बारह आठ बीस बीस दस तीस, अड़तालीस और तीस अठहत्तर दशमलव पाँच। राइट आंसर है अठहत्तर दशमलव पाँच, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seventy three. Next question है eighteen nine nine eighteen seventy two question mark. देखिए यहाँ पे भी बड़े बड़े नंबर है, इसका मतलब मल्टीप्लिकेशन हुआ है इसमें, तो into half into one into two into four, देखिए हाफ का दुगना वन, वन का दुगना टू, टू का दुगना फोर, फोर का दुगना एट इंटू एट, बहत्तर अट्ठे। देखिए सात आठ छप्पन, पाँच सौ साठ, पाँच सौ साठ और सोलह, पाँच सौ साठ और सोलह, पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर right answer, option number three. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेबलेट डी आई, ओके, इसमें बोल रहा है कि पाँच महीनों में दो स्टोरों ए और बी द्वारा बेची गई शर्टों की संख्या दी गई है, यहाँ पे ए और यहाँ पे बी, ठीक, शर्टों की संख्या दी गई है। कह रहा है जनवरी और फरवरी, जनवरी और फरवरी में मिलकर स्टोर बी द्वारा बेची गई, स्टोर बी द्वारा बेची गई, यहाँ पे देखिएगा जनवरी और फरवरी में मिलकर स्टोर बी द्वारा बेची गई शर्टों की कुल संख्या तथा अप्रैल और मई में, अप्रैल और मई में मिलकर इन्हीं स्टोर द्वारा बेची गई शर्टों की अनुपात क्या है। देखिए यहाँ पे कितना है, चौबीस और इकतीस जोड़ोगे कितना आएगा फिफ्टी फाइव, और इसको जब ऐड करोगे कितना आएगा फोर्टी फोर, तो सीधे सीधे फाइव अनुपात फोर, फाइव अनुपात फोर इसका राइट आंसर है। यहाँ पे ऑप्शन कोई नहीं है तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर फाइव इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जनवरी फरवरी सॉरी जनवरी अप्रैल और मई, जनवरी अप्रैल और मई में स्टोर ए द्वारा, स्टोर ए द्वारा बेची गई शर्टों की औसत संख्या क्या है, एक सौ सत्तर, दो सौ दस, तीन सौ चालीस। देखिए सत्रह एक अट्ठारह सॉरी एक सौ सत्तर, दो सौ दस, तीन सौ चालीस, दो तीन पाँच एक छः, छः सौ, छः सौ सत्तर, छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी में फोर्टी ऐड करोगे सात सौ बीस, सात सौ बीस को थ्री से डिवाइड करोगे टू फोर्टी आ जाएगा, two forty right answer option number four. Next देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फरवरी से मई तक, फरवरी से मई तक स्टोर ए द्वारा बेची गई शर्टों की संख्या में कितने प्रतिशत बढ़ी हुई, कितने प्रतिशत का वृद्धि हुई है, दो सौ चालीस, तीन सौ चालीस, कितना हुआ, सौ तो बढ़ा, कितने, दो सौ चालीस पे, पाँच बटे बारह, पाँच बटे बारह या बोले five hundred twelve percent, okay, five hundred twelve percent. बारह चौका अड़तालीस, बारह कम बारह, बारह छंग बहत्तर, इकतालीस दशमलव छः छः, इकतालीस दशमलव छः छः परसेंट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि जून में स्टोर ए और बी, मई के बाद जून आएगा, ठीक, यदि इस, यदि जून में स्टोर ए और बी द्वारा मिलकर बेची गई शर्टों की कुल संख्या, ठीक, मार्च में बेची गई शर्टों की कुल संख्या से 120 अधिक है। मार्च में कितनी बेची गई? मार्च में बेची गई 130 और तीन सौ सा-, एक सौ नब्बे और तीन सौ साठ, पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास से एक सौ बीस अधिक है, पाँच सौ पचास में एक सौ बीस और ऐड कर देंगे, आंसर हो जाएगा छः सौ सत्तर, छः सौ सत्तर, ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दिसंबर में, दिसंबर बोले तो यहाँ पे होगा, ठीक, जनवरी से पहले, यदि दिसंबर में स्टोर ए और बी द्वारा मिलकर बेची गई शर्टों की कुल संख्या अप्रैल में बेची गई शर्टों की कुल संख्या, अप्रैल में बेची गई शर्टों की कुल संख्या का 25% हो, तो 210 और 330 ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, 540, 540 का 25% एक बटे चार निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, चार एक कम चार, चार तिया बारह, चार पच्चीस बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस। तो दिसंबर में स्टोर ए और बी द्वारा मिलकर बेची गई शर्टों की कुल संख्या कितनी होगी, कितनी होगी, 135, इसका आंसर होना चाहिए। 135 है नहीं, यहाँ पे देख रहे हो तो क्वेश्चंस में मिस्टेक होगा, यहाँ पे 25% के स्थान पे 75% होना चाहिए, ठीक, 75%। तो 540 का 75% जब हम निकालेंगे, ठीक, 540 का 75, 540 का तीन बटे चार, चार एक कम, यहाँ पे एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस का तीन गुना तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच हासिल एक, तीन त्रिक्का नौ, एक दस का शून्य हासिल एक, तीन एक कम तीन एक चार, चार सौ पाँच, चार सौ पाँच ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक। यहाँ पे मिस्टेक था, 25% के स्थान पे 75% होगा। आइए देखते हैं next question. Next question partnership से है। यहाँ पे बोल रहा है ए ने पच्चीस सौ रुपये से एक व्यापार प्रारंभ किया। व्यापार शुरू होने के एक महीने बाद बी पैंतालीस सौ रुपये के साथ व्यापार में आ गया। जब एक महीने बाद आया तो कितने महीने के लिए आया? ग्यारह महीने के लिए। फिर बोल रहा है ए जो है व्यापार शुरू होने के ग्यारह महीने बाद पूरी तरह निकल गया, इसका मतलब ए भी ग्यारह महीने तक काम किया। यदि वार्षिक लाभ में बी के हिस्से और ए के हिस्से में अंतर अड़तालीस सौ है तो कमाया गया वार्षिक लाभ क्या होगा? अब देखिएगा यहाँ पे जब हम इनका वार्षिक लाभ का अनुपात निकालेंगे, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच अनुपात नौ आया, that's total अगर हम बोले तो चौदह, ठीक। अब देखिएगा यहाँ पे जो अंतर दिया गया है वो कितना है? अड़तालीस सौ। चार का मान कितना है? अड़तालीस सौ, और एक का मान क्या हो जाएगा? बारह, बारह सौ, ठीक। अब टोटल लाभ पूछा है तो टोटल मतलब चौदह, चौदह का मान निकालेंगे, चौदह दूना अट्ठाईस, चौदह कम चौदह दो सोलह, एक सौ अड़सठ, सोलह हज़ार आठ सौ, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट देखते हैं इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन है, ए ने दिए गए काम का पाँच बटे छः भाग दस दिनों में कंप्लीट किया। ए जो है पाँच बटे छः भाग कितने दिन में कंप्लीट करता है? दस दिन में। तो अगर हम बोलें कि ए उस काम को कितने दिन में कर सकता है तो क्या होगा? पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस, छः दूना बारह, कितने दिन में? बारह दिन में कंप्लीट कर लेगा, ठीक। यहाँ से एक का मान निकालेंगे, फाइव बाई सिक्स बराबर टेन डेज है तो वन का मान निकालेंगे तो आ जाएगा बारह दिन। अब आगे बी के लिए देखिएगा, और फिर उसे बी से बदल दिया, मतलब पाँच बटे छः काम किया, उसके बाद जो बच्चा उसको बी करेगा, कितना बचा? एक बटे छः बच्चा, एक बटे छः काम बी करेगा, कितने दिन में करेगा? बोल रहा है पूरा काम तेरह दिन में पूरा होता है, तेरह दिन में पूरा होता है, दस दिन तो एक किया था तो तीन दिन और लगा, तो तीन दिन कौन करेगा? बी करेगा। अब हम बोले बी जो है उस काम को कितने दिन में कर सकता था, अगर एक बटे छः काम तीन दिन में कर रहा है तो टोटल काम अट्ठारह दिन में कर लेता। ओके, अब आगे क्या बोल रहा है, उन दोनों का अनुपात क्रमशः क्या होगा? तो इन दोनों का अनुपात बारह अनुपात अट्ठारह, that's to अनुपात three, two ratio three. Option number four इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, thanks for watching. अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, bye, take care.